हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको 64वीं BPSC जो प्री का आंसर का संशोधन और उसके बाद जो संशोधित रिजल्ट निकलने के संबंध में क्या संभावना है और नहीं है, तो इसके बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो आपको मैंने पहले भी वीडियो में बताया था, 18 जून के वीडियो में आप देख सकते हैं कि जस्टिस है जो कि mister justice Ashutosh Kumar for admission है जो कि 18/6/2019 को है जो कि 245 कॉज लिस्ट सीरियल नंबर है। और बताया था कि अगले सप्ताह है जो कि मतलब जो कल जो सप्ताह है उसमें संभावना है। तो क्या ये रिजल्ट है जो कि जो जिस तरह से बी BPSC ने काउंटर एफिडेविट किया है और जिस तरह से जो कोर्ट का आदेश है, पहले मैं उसको पढ़ देता हूँ। तो आप लिख सकते, यहाँ पर देख सकते हैं, in view of the aforesaid let this matter be listed before appropriate bench as per roster after summer vacation eighteen June 2019। तो ये बात पहले भी समझ में नहीं आई कि ठीक है रोस्टर वाइज करना, तो इसको सीरियसली क्यों नहीं लिया गया, ना तो कोर्ट द्वारा सीरियस लिया गया और ना ही यहाँ जो जो छात्रों की तरफ से वकील है, क्योंकि ये इस तरह के मामले। और ये मैंने जो कि सभी लोगों ने देखा कि झारखंड में भी इसी तरह की रवैया अपनाया गया कोर्ट द्वारा, और क्या मेंस को रोकने के लिए छठी जेपीएससी मेंस को, उसमें यही हुआ था कि कोर्ट है जो कि डिसीजन दे ही नहीं रहा था और डेट पर डेट बढ़ते गया। और लास्ट क्या हुआ कि जब परीक्षा हो रही थी तो उस दिन सुनवाई होती है और कोर्ट कहता है कि मैं छात्रों के हित को देखते हुए परीक्षा पर रोक नहीं लगा सकता। तो मतलब यही फंडा यहाँ भी अपनाया जा रहा है। और निश्चित रूप से जिस तरह से कॉल लिस्ट आपने देखा कि 18 तारीख को दो सौ पैंतालीस थी, तो अभी वर्तमान की क्या है, तो वर्तमान में आप अगर देखते हैं वेबसाइट पर तो एक सौ बावन है। तो अगर आप 18 को ही जोड़े, 18, 19, 20, 21, तीन दिन, चार दिन खुला, तो उसमें लगभग है जो कि आपको 93 है जो कि घटे हैं। तो चार दिन में अगर लगभग है जो कि 20 से 25 के एवरेज अगर माना जाए तो अभी भी है जो कि छः दिन लगेगा। मतलब अगले सप्ताह भी मुश्किल है कि डेट आ ही जाए, क्योंकि 25 से 30 लगभग घटता है। तो इस तरह क्या हो रहा है कि डेट बढ़ते जा रहा है, और क्योंकि डेट बढ़ते जा रहा है तो लास्ट में BPSC कहेगा कि अब समय नहीं है, अब मैं परीक्षा लेने के लिए तैयार हूँ और इतने सारे जो कि संसाधन मैंने खर्च कर दिए, प्रश्नों पर कर दिए। और फिर BPSC भी छात्र हितों को देखते हुए कहेगा कि ठीक है, इस पर तो सुनवाई बाद में होगी, या ये कहेगा कि आपके द्वारा तो इन्होंने मांगा ही आपत्ति है, दो बार इन्होंने सुधार करके दिया, क्योंकि आंसर पर है जो कि दो तीन BPSC में जो कोर्ट में केस चला उसमें BPSC साफ ही कहा है कि उनके द्वारा आंसर संशोधन किया गया है, वो वो कई मौके दिए गए हैं, इसलिए ये सही है। तो उम्मीद यही है कि अब BPSC काउंटर एफिडेविट कर दिया है और इसकी संभावना ख़त्म हो गई है लगभग कि आपको चौंसठवीं BPSC मेंस पर है जो कि रोक लगेगी। और आंसर संशोधन जब भी होता है तो एक दिन का काम नहीं होता, इसमें काफ़ी समय लगता है और पहले भी हुआ है क्योंकि उसमें BPSC के वकील के तरफ से भी आते हैं और छात्रों के जो वकील रहते हैं उसमें भी दोनों में काफ़ी जिरह होती है वो। और निश्चित रूप से इसमें अब समय लगेगा और लेकिन एक चीज़ तो तय है कि BPSC अपनी पूरी तरह चालाकी में कामयाब हुआ है और है जो कि उम्मीद यही है कि चौंसठवीं BPSC मेंस पर रोक है जो कि बिल्कुल अब नहीं लगेगी और कोई कारण भी नहीं बनता क्योंकि BPSC अपनी मजबूरी बता देगा कि मैंने जो कि परीक्षा की तैयारी कर ली है, सेंटर मैनेज कर लिया है, बहुत सारे खर्चे भी हो गए हैं उसको देखते हुए। और जिस तरह से नीतीश कुमार से लोग मिलने भी गए थे अठारह तारीख को और बताया गया तो उस और वो इंटरनेट इंटरेस्टेड भी नहीं है इन सब चीज़ों से, तो उससे भी पता चलता सरकार का भी कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनका भी इंटरेस्ट यही है कि परीक्षा हो जाए। और निश्चित रूप से कोर्ट का रवैया और छात्रों के वकील का भी रवैया उतना स्पष्ट नहीं है कि वो आ, कोई पिटीशन क्यों नहीं दे रहे हैं, कोई आवेदन क्यों नहीं दे रहे हैं कि कॉज लिस्ट है जो कि आगे आए और जिसे कि सुनवाई है जो कि क्योंकि महत्व क्योंकि अब समय है नहीं, बारह जुलाई है और आज है जो है आपको तेईस है जो कि जून है, तो निश्चित रूप से इतने कम समय में रोक लगाना काफ़ी मुश्किल है। और जिन लोगों जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो चौंसठवीं BPSC मेंस के वो तैयारी करते रहें और उनके लिए एक झटका लगभग माना जा सकता है क्योंकि झारखंड में भी यही हुआ है और यहाँ भी कॉल लिस्ट की जिस तरह रवैया है आप देख रहे हैं कि एक सौ बावन ही आया है और चार दिन हो गए हैं तो लगभग पच्चीस के एवरेज है और अगले सप्ताह भी नहीं आएगा, तो मतलब इसके अगले सप्ताह आने पर है जो कि फिर नज़दीक समय आने पर मुश्किल है और मेंस पर तो रोक लगाना और भी मुश्किल क्योंकि इतनी जल्दी फैसला इसमें नहीं आती है। तो ये अच्छी खबर नहीं है खासकर उन छात्रों के लिए जो चौंसठवीं का दो नंबर एक नंबर से या चार नंबर से छठे हैं और उनके लिए अच्छी खबर है जो मेंस देना चाह रहे हैं और तैयारी जिनकी अच्छी है, जिनकी अच्छी नहीं है वो चाह रहे होंगे कि किसी तरह जो कि डेट बढ़ जाए और जिनकी बहुत अच्छी है और पूरी तरह और पहले भी मेंस लिख चुके हैं उनके लिए एक सुनहरा मौका रहेगा। और जहाँ तक बात है कि कितना है जो कि रिजल्ट देगा तो निश्चित रूप से लगभग है जो कि ढाई गुना है जो कि रिजल्ट है जो कि मेंस के लिए बाद इंटरव्यू के लिए देता है, तो निश्चित रूप से आपको लगभग है जो कि पैंतीस सौ के आसपास है जो कि मेंस का रिजल्ट देगा। और कट ऑफ भी है जो कि थोड़ा सा कम जा सकता है क्योंकि सीटों की संख्या काफ़ी अधिक है अपेक्षाकृत। तिरसठवीं में तो सबसे कम थी, लगभग तीन सौ पचपन थी और इसमें है जो कि चार से पाँच गुना है। तो जो लोग हैं जो कि मेंस की तैयारी कर रहे हैं वो लिखने का भी प्रैक्टिस करें और रिवीजन, क्योंकि अब समय बहुत कम है तो रिवीजन ज़रूर कर ले। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।